इसलामा अलेकुम मैं हूँ एसद मैमोद और वेलकम टू जाइनास लास्ट वीडियो में हमने सेरीज के इंटोड़क्शन से स्टार्ट किया था जिसमें हमने बबल.io का इंटोड़क्शन किया था और यह देखा था कि Bubble.tio क्या है और बिसिकली उसे हमें क्यों यूज़ करना चाहिए आज की वीडियो में हम वहीं से स्टार्ट करेंगे और थोड़ा सा और और अपलेट करेंगे यह हमारी सेकंड वीडियो है इस कोर्स की और इसमें हम इस मॉइंट से स्टार्ट करेंगे कि Bubble.tio प्रोग्रामिंग लेंविजिस से हमारे लिए कैसे बेनिफिशल हो सकती है उनसे ज्यादा और उसके बाद हम Bubble.tio पे अकाउंट क्रिएट करेंगे और उसी के साथ इस वीडियो को फाइनलाइस करेंगे जिसके बाद कि नेक्स वीडियो में हम Bubble.tio के जो अकाउंट है उसको वाप्थू करेंगे और अपनाएब चलते हैं वीडियो के तरह मैं यहाँ पे ब्रॉजर को उपन कर लूँगा और यहाँ पे सेल्च करूँगा जो कि हमने लास्टम किया था बबल.tio और अब की बार मैं इसको बुक मार्ट कर लूँगा ताकि क्योंकि हमने बार बार इसको यूज़ करना है तो हमारे लिए इसी देगा मैं यहाँ पे बुक मार्ट पे क्लिक किया मैं एडिट करूँगा और इसका नेम सिर्फ चेंज कर दूँगा बबल.io और यहाँ पे आके यह बुक मार्ट को हो गया है राइट क्लिक करके शो बुक मार्ट और यहाँ पे अब आप देख सकते हैं यह शो और फिर यह क्विक लेसन था अब कंटिन्यू करते हैं अकाउंट क्रियेशन से बबल.io पे आने के बाद आप क्लिक करेंगे गेट स्टार करें उसके लिए आपके पास एक गूगल अकाउंट होना ज़रूरी है अगर आपको यह नहीं पता कि गूगल अकाउंट कैसे बनाते हैं तो मैं उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में एट कर दोंगा आप उसको देखके अपना गूगल अकाउंट बना सकते हैं अभी के साथ आपका बबल डोट आयो का अकाउंट क्रियेट हो जाएगा अब यहां पे हमें वो तीन अप्शन दे रहा है कि बिसिकल ही आप बबल डोट आयो में क्या करना चाहरे हैं बिल्ड आयर या अर्ण और यह सिरफ पर सिरफ एक अकाउंट प्रेफरेंस पर आप अर्ण प अब एक्स्प्लॉरिंग के प्लैन पे हैं क्योंकि अभी हमने कोई अपनी अपनी बनाई यह कुछ भी नहीं किया थो उसको और इस स्टेप पे किससे बदा चला आप अधर पे क्लिक करके और कंटिन्यू कर दें क्योंकि आपको इसका यहां से स्कोर से बदा चला इस नयाव और आप स्टार्टिट पे क्लिक कर सकते हैं इसी के साथ आपका जो बबल जो टायों का अकाउंट क्रिएशन का प्रसेस है वो कंप्लीट हो गया और ऑनबोर्डिंग का प्रसेस भी कंप्लीट हो गया है गैट स्टार्टिट पे क्लिक करने के बाद आप इस पेज़ पे डीडिरेक्ट हो जाएंगे यह बिसिकली आपका एब क्रिएशन ओन पोर्डिंग पेज है जो फिर्स हमने देखा था वो अकाउंट ओन बोर्डिंग पेज था जिससे के हमें अकाउंट पे अंबोलिंग होगी थी अब यह मैं तरीका बता रहा है कि हम एप कैसे क्रियेट कर सके हैं अभी के लिए आप बेसिकली इसको स्किप एप्लिकेशन असिस्टेंट पे क्लिक कर दें और उसके बाद आप इस पेज़ पे रीडिरेक्ट हो जाएंगे और अभी के लिए हम इनको बाद में स्टेडी करेंगे मैं यहां पे फिर क्लिक करूंगा यह जो उपर आ रहा है तो लेफ्ट गॉर्णर पे बबबल.io और उस पे क्लिक करने के बाद आप बेसिकली इस पे रीडिरेक्ट हो जाएंगे अपने बबल.io के अकाउंट के हॉम पेज पे अब हम नेक्स कंटिनु करते हैं इस क्वेस्टन से कि बबल.io किन केसिस में हमारे लिए ज्यादा बैरिकेशन हो सकता है इसके लिए बबल.io एक बहुत ही अच्छा स्वेशन हो सकता है वो है डिजाइनर्स बेसिकली अभी हमारे पास जो डिजाइनिंग के टूल है उसमें अडॉब एकस डी आ जाता है उसके इलावा बेसिकली हमारे पास फिगमा आ जाता है उसके लावा आप फोटोशॉप इल बेसिकली किसी भी वेबसाइट की या मॉबाइलाब की यूआई बनाते हैं उन सब केसे के लिए बबल.io एक बैटर स्लूशन हो सकता है उसकी वज़ा क्या है क्या है क्योंकि बबल.io फस्ट ओफोल हमारे पास यहां पे फ्री प्लैन अवेलेबल है सेकेंड यह ओल्मोस्ट यह फुल ड्राइग एंड ड्रॉप बिल्डर है जिस तरह कि आपने फिकमा में कंपोनेट्स राने हैं इसमें भी कंपोनेट्स राने का उप्शन है उसमें आपने अनिमेशन करनी है उसमें बेसिकली एनिमेशन बहुत ज्यादा मश्किल है इसमें एनिमेशन बहुत असान ह उसमें नैविगेशन, वर्कफ्लोज वगएरा बनाने के लिए आपको प्रोट्रोटाइपिंग, वाइल प्रेमिंग, जारा काम करना पड़ेगा, इसमें वो भी काम बहुत ज्यादा आसान है, जो काम उसमें नहीं हो सकता वो बैसिकली डैटा हैंडलिंग और वर्कफ्लोज म बबल.io में वो एक तो बहुत ज्यादा आसान है और ये इसकी स्ट्रेंट्स में से एक है, ये कोई इस तरह का वर्कराउंग नहीं है, बलके इनकी एक्च्वल फीचर्स हैं, फस्त, दूसरा ये उनके लिए बहुत ज्यादा बैनिफिशल है, जो नॉन टेक्निकल परसन है, बेसिकली जो प्रोग्रामर्स, ड्वैल्पर्स नहीं हैं, जिनको कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेच या फ्रेमवक नहीं आता, लेकिन वो फिर भी बेसिकली ड्वैल्मेंट फीड में आना चाहते हैं, उनके लिए बबल.io एक बहुत ही अच्छे उपर्चुनिटी ह या क्योंकि वो बबल.io को बहुत ही असानी से सीख सकते हैं, उसको फॉलो करते हुए और उसके बाद वो फुल स्टैग एप्लिकेशन बना सकते हैं, तो यह उनके लिए है, लास्टी यह ड्वैल्पर्स और प्रोग्रामर्स को की हेल्प कर सकता है, अगर आपकी जो फेवर बजट जो प्रोजेक्ट का बजट है वो उस टाइम लाइन को उस ड्वैल्पमेंट टाइम लाइन को मीट नहीं कर रहा तो आप उस केस में भी बबल.io को यूज करते हुए, कि क्विक प्रोटोटाइब ना सकते हैं, प्रोजेक्ट को अप्रूफ कर आ सकते हैं, और एंड बिसिकली फुली डिसाइट कर सकते हैं, कि आप बबल.io की प्रोटोटाइब की कोई करकी जू करना चाहरे हैं, या फिर आप उसको कस्टम ड्वैलप करना चाहरे हैं, तो यह कुछ केसे थे जिनको मैंने डिसकस किया, इनके इलावा भी कॉंटलेस केसे हो सकते हैं, बबल.io इसके लिए भी यह बेस्ट है, और प्रोग्रेमर्स की इससे बहुत ज्यादा फाइदा उठा सकते हैं, फिर यह आज की वीडियो के लिए, अब नेक्स हमारी वीडियो इल्लाइन है, वो बिसिकली वीडियो नमबर 3 है, जिसमें के हम कंटीनियू करेंगे, अपने बबल.io क अकाउंट फ्लो में से हम देखेंगे, इसमें हमारे पास बेसिकली कौन कौन से पेजिस रूट पे अवेलेबल हैं, इटी सी, उसके बाद बिसिकली हम एक दफ़ा क्विकली उसके प्लैंस को गो फ्रू कर लेंगे, और लास्ट ली हम एप क्रियेशन प्रसेस को देखेंगे कि हम आपको खुद बना भी कैसे सकते हैं, डिलीट भी कैसे कर सकते हैं, और वो काम हम करके देखेंगे, ये थी आज की वीडियो, होफुली आपको वीडियो बहुत ही पसंद आई हो की, once again, जो भी आपके फैलो मेंबर्स, जो डिजाइनर्स हैं, नॉन टेक्निकल पर्टिस किसी डियक्ट की जरूरत हो नहीं, आपको HTML की जरूरत नहीं, आपको JavaScript की जरूरत नहीं, आपको किसी चीज की प्रिवियस नॉलिज होने की जरूरत नहीं है, इस कोर्स में आपको स्टार्ट से एंट टक एक्सपर्ट ना आजाएगा, बबल.io पे और आप एक फुल करेंगे, usingbubble.io तो इस कोर्स को जरूर अपने प्रेंट्स और कुलीस के साथ शेयर करें, सोचल वीडिया पर शेयर करें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इससे फाइदा असल कर सकें, वीडियो के रिलेटिड कोई भी क्वेस्टन हो, या कोर्स के रिलेटिड कोई भी क् प्लीज उसे comment section में mention करें, मैं उसको review करूँगा, उसका जवाब दूँगा, अगर उसके कोई video required होगी तो उस video को भी interview किया जाएगा, बनाया जाएगा और आपको उस concept को clear किया जाएगा, आज के लिए इतना ही, video का like, share and comment करें, channel को subscribe करें, मैं आपसे मिलूँगा next video में, त अजये मिलूँगा झाड़ करें, उसका comunque ख Spencer.